बांग्लादेश में अब सैन्य शासन की सुगबुगाहट शुरू हो चुकी है। अब सवाल ये है कि क्या शेख हसीना के हाथ से ये शासन जो है वो सेना के हाथों में जाएगा? इसकी प्रबल दावेदारी दिखने लगी है, क्योंकि वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो एक्सपर्ट्स हैं, वहाँ के जो जानकार हैं, वो ये मानते हैं कि जिस तरीके से शेख हसीना को गद्दी से उतारने के लिए जो प्रोटेस्ट इस वक्त पूरे बांग्लादेश में हो रहा है और वो भी हिंसक रुख अब तैयार कर चुका है, तो ऐसे में माना जा रहा है कि अगर शेख हसीना ने इस्तीफ़ा दिया तो जाहिर सी बात है कि जब तक नई सरकार का गठन नहीं होता तब तक सेना के हाथ में वो कमान आ सकती है। लेकिन आखिर ये सब चीज़ें हो क्यों रही है? अगर हम लोग मौजूदा हालात की बात करें तो तकरीबन दो महीने के अंदर 300 के करीब बांग्लादेश में हिंसा के शिकार लोग हुए, जिनमें पुलिसकर्मी भी थे। अगर हम लोग रविवार की ही बात करें, रविवार में ही सीधे सीधे 100 के करीब जो है लोग मारे गए, उनमें 14 पुलिस वाले भी थे। वहाँ उपद्रवी जो है उनकी लड़ाई अब पुलिस फोर्सेज या वहाँ के सुरक्षा एजेंसीज़ के साथ नहीं है, वो अब सीधे तौर पर आवामी लीग के जो कार्यकर्ता हैं उनके साथ भी आपस में भिड़ंत हो रही है, जिसकी वजह से पूरे बांग्लादेश में आग लगी हुई है। तकरीबन तेरह ऐसे ज़िले हैं जो कि पूरी तरीके से अस्त व्यस्त हो रखे हैं। शाम यानी रविवार शाम छः बजे के बाद से पूरे के पूरे बांग्लादेश में कर्फ्यू लगा हुआ है और वहाँ किसी भी तरीके का इंटरनेट नहीं चल रहा है। उसके बावजूद जो जानकारी आ रही है उसके मुताबिक अब भी वहाँ पे और जो तस्वीरें सामने आ रही है उससे ये साफ़ हो रहा है कि ये जो जो प्रोटेस्ट है, ये जो हिंसात्मक प्रोटेस्ट जो वहाँ पे चल रहा है, विरोध चल रहा है, वो जल्द रुकने वाला नहीं है। सड़कों पर बख्तरबंद गाड़ियां उतर गई है सेना की, यहाँ तक कि सेना की बख्तरबंद गाड़ियों के ऊपर के शीशे भी पेंट कर दिए गए हैं, क्योंकि सेना सीधे तौर पर वहाँ पे गोलीबारी नहीं करना चाहती, क्योंकि वहाँ उपद्रव इतना बुरा हो गया है कि वो अस्पताल की एम्बुलेंस को भी नहीं छोड़ रहे हैं। तो ऐसे में अब सवाल ये है कि आखिर इस तरीके की स्थितियाँ आई क्यों और इस तरीके की स्थितियों से कैसे पार पाया जा सकता है। तो स्थितियाँ आज से नहीं है, उन्नीस सौ इकहत्तर में जिस वक्त मुक्ति संग्राम शुरू हुआ था उसके बाद से ये चीज़ें धीरे धीरे शुरू होनी शुरू हुई। जो आग उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश में लगी और उसके बाद वहाँ से एक नए देश का जो है निर्माण हुआ, उसके बाद अब जो कंडीशन है वो सीधे तौर पर उस आग की आँच है, यानी कि जो इकहत्तर में जितने भी ऐसे मुक्ति योद्धा थे जिनको कि बांग्लादेश की सरकार में तीस परसेंट सरकारी नौकरी के लिए आदेश दिया गया था और वो उनको नौकरी मिल रही थी, उनकी अब ये तीसरी पीढ़ी के करीब आ चुके हैं। और वहाँ पे अब जो आम बांग्लादेशी हैं वो उनका ये कहना है कि जब आपने उनको ये तीस फीसदी का आरक्षण दिया था उस वक्त स्थितियाँ दूसरी थी और वो तुरंत उस मुक्ति योद्धा संग्राम मुक्ति योद्धा थे, संग्राम से जो है वो लौटे थे, तो उनके लिए तब कोई दिक्कत नहीं थी, उनकी पीढ़ी के लिए भी दिक्कत नहीं थी, लेकिन तीसरी पीढ़ी वालों को आखिर ये सुविधा क्यों मिलनी चाहिए। अगर हम लोग बात करें कि जो उनका स्ट्रक्चर रहा है, आरक्षण देने का स्ट्रक्चर रहा है, सारे स्ट्रक्चर्स में बदलाव किए गए जा चुके, तकरीबन चौवन से पचपन फीसदी आरक्षण है वहाँ पे, जिनमें से इकहत्तर से लेकर अब तक जितने भी आरक्षण दिए गए सब में वेरिएशन होता रहा, सब में चेंजेस होते रहे, लेकिन वो तीस फीसदी जो है वो अभी भी बरकरार है, जिसको लेकर ये सारी लड़ाई है। बहुत सुना है सबने कि आरक्षण पाने को लेकर इस तरीके से प्रोटेस्ट जो है लोगों ने किए हैं, जनता जो है सड़कों पर आई है, लेकिन इस वक्त जो आरक्षण, जो प्रोटेस्ट बांग्लादेश में हो रहा है, जो हिंसात्मक प्रोटेस्ट हो रहा है, वो आरक्षण लेने के लिए नहीं बल्कि वो तीस परसेंट आरक्षण हटाने के लिए है, ताकि जो एलिजिबल लोग हैं उनको उसका फ़ायदा मिल सके। और इस वक्त बांग्लादेश पूरा जल रहा है। तेरह ऐसे ज़िले हैं जो सबसे ज़्यादा प्रभावित है। सारे ज़िलों में इंटरनेट कनेक्शन बंद कर दिया गया है और सड़कों पर इस वक्त तांडव हो रहा है। कोशिश यही है क्योंकि sheikh हसीना लगातार बैठकें भी कर रही हैं, जो उनका उनका जो अब निवास है वहाँ पे बाकायदा बैठक हुई, जिसमें कि सेना के तीनों अंगों के साथ साथ जो उनके जो पैरामिलिट्रीज और बाकी जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उन्होंने एक मीटिंग की। उसके बाद पूरे हालात का असेसमेंट किया और उसके बाद से लगातार हिंसा बढ़ रही है। हिंसा इसलिए नहीं बढ़ रही है कि पुलिस ने उपद्रवकारियों के साथ जो है वो गोलीबारी की है, उनके साथ आ, उनको जो है रोकने की कोशिश की। वो जो हिंसा सबसे ज़्यादा शुरू तब हुई जिस वक्त जो आवामी लीग के जो कार्यकर्ता हैं और विरोध कर रहे जो प्रदर्शनकारी है उनके बीच में झड़प हुई, और जब ये झड़प हुई तो उसके बाद हालात बिल्कुल बदल गए। किसी भी तरीके का सड़क पर ऐसा आवाजाही बंद जो है आवाजाही नहीं हो रही है। जितने भी, चूँकि बांग्लादेश एक बड़ा हब माना जाता है टेक्सटाइल और इस कपड़ों के काम का, वो भी अब लगातार बंद है। हॉस्पिटल्स की बात करें, हॉस्पिटल्स में जितने भी ऐसे एम्बुलेंस है उनको तोड़फोड़ की गई, तोड़फोड़ बहुत ज़बरदस्त तरीके से हो रही है और जो भी रास्ते में आ रहा है उस विरोध प्रदर्शन के, उसको जो है इस गर्मी का एहसास कराया जा रहा है कि वहाँ पे जिस तरीके के हालात बने हुए हैं। लेकिन इस वक्त हालात चिंताजनक है, क्योंकि बांग्लादेश एक ऐसा देश है जो कि तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है, एक तरफ म्यांमार लगता है और और एक तरफ जो है बंगाल की खाड़ी है। तो ऐसे में इसका असर भारत पर भी पड़ना लाजमी है। लिहाजा वहाँ पे जितने भी ऐसे बच्चे या ऐसे लोग जो कि वहाँ काम करते हैं या बिज़नेस के सिलसिले में जाते हैं या वहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए सरकार की तरफ से, विदेश मंत्रालय की तरफ से बाकायदा एडवाइजरी जारी की गई है और लगातार एडवाइजरी जारी की जा रही है। इससे पहले जुलाई के जो सात तारीख के बाद जब हिंसा शुरू हुई थी, उस वक्त भी बहुत बड़ी तादाद में भारतीय स्टूडेंट वहाँ वहाँ से भारत लौटे थे, अलग अलग बॉर्डर के ज़रिए वो आए थे। साथ ही भूटान और नेपाल के स्टूडेंट भी उन बॉर्डर के ज़रिए आए, जिनको कि विदेश मंत्रालय ने उनको आने दिया और सुरक्षा बलों ने उनको वहाँ पे आश्रय लेने दिया। और अब भी लगातार ये एडवाइजरी जारी की जा रही है कि कोई भी उन सब इलाकों में ना जाए जहाँ पे कि इस तरीके की हिंसा वाली स्थितियाँ बनी हुई है और ट्रैवल तो बिल्कुल ना करे। तो इस वक्त बांग्लादेश के हालात बहुत सही नहीं है। एक दिन के अंदर अंदर, सिर्फ एक दिन यानी रविवार रविवार में ही तकरीबन सौ से ज़्यादा की मौतें हो चुकी है। और ये तब आंकड़ा पता लग रहा है जब वहाँ पर इंटरनेट नहीं है। जिस वक्त वहाँ पे इंटरनेट या कम्युनिकेशन सिस्टम दुरुस्त होगा उस टाइम असली तस्वीर सामने आएगी कि आखिर वहाँ की हालात क्या है। लेकिन इस वक्त पूरा बांग्लादेश जल रहा है। दबाव शेख हसीना के ऊपर है कि वो अपने पद से इस्तीफ़ा देंगी या नहीं देंगी। कोशिश की जा रही है, क्योंकि शेख हसीना ने इस बात का भी आरोप लगाया था जब हिंसक घटनाएं तेज़ होनी शुरू हुई तो उन्होंने ये कहा कि हिंसा जो है ये स्टूडेंट नहीं कर रहे हैं, वो आतंकवादी हैं। इस तरीके की बात उन्होंने अपने अपने बयान में कही थी, जिसका खासा विरोध भी हुआ, जिसकी नाराज़गी भी झेली गई और वो नाराज़गी कहीं ना कहीं सड़क पर नज़र आ रही है। लेकिन अब जो फ़िलहाल जो प्रदर्शनकारी है उनकी एक ही मांग है कि शेख हसीना को रिज़ाइन करना होगा। उनके इस्तीफ़े की मांग को लेकर पूरा बांग्लादेश जल रहा है और कहीं भी किसी को भी बख्शा नहीं जा रहा है। जो प्रदर्शनकारी, जो भीड़ है, वो जो उनके रास्ते में आ रहे हैं उनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। रोड पर बसें जलाई जा रही हैं, एम्बुलेंस में तोड़फोड़ की जा रही है। रोड में जो भीड़ को काबू करने के लिए जो बख्तरबंद गाड़ियां वहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस ने लगाई थी उनको भी जो है पूरी तरीके से उनके शीशे तक पेंट कर दिए जा रहे हैं। जहाँ से ड्राइवर गाड़ी चला रहा था, सामने शीशा होता उसको भी पेंट कर दिया जा रहा है। तो ये इस वक्त स्थिति बहुत ज़्यादा बद से बदतर बांग्लादेश की हो रखी है और उम्मीद यही जताई जा रही है कि हालात जल्द से जल्द सुधरेंगे। कोशिश यही है कि वहाँ के लोग अब बातचीत की मेज़ पर आएंगे, क्योंकि बातचीत की मेज़ पर बुलाने के लिए पहले तो शेख हसीना नहीं मान रही थी, उसके बाद जब माना तो जो स्टूडेंट है उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। तो अब ये देखना होगा कि अगला रुख वहाँ की सरकार का क्या होने वाला है। लेकिन इतना तो तय है कि अगर जल्दी कोई फैसला नहीं लिया गया, जल्दी कोई बीच बीच का रास्ता नहीं इख्तियार किया गया, तो वहाँ पे हिंसात्मक जो विरोध प्रदर्शन है और बढ़ेगा और मरने वालों की संख्या और ज़्यादा हो जाएगी, जो कि अभी तक पिछले दो महीने में तीन सौ के करीब पहुंच चुकी है।